नमस्कर दोस्तों स्वागात आप सभी का इस चैनल पे जहाँ पे आप लोगों को कुछ नया जनकरी मतलब इन्फोर्मेशन मिलता है तो यहाँ पे बेंगॉली इंद इंगलिस अबेलेबल है मन में कोई भी question आता है तो आप नीचे comment box में जरू comment कर सकते हैं दोस्तों अगर आपके facebook account में 2gmail account link है तो आप कैसे 1gmail account को remove कर सकते हैं तो इस वीडियो में मैं आज आप लोगों सब कुछ बताऊंगा अगर 2gmail account में से 1 account remove करने में कोई भी problem हो रहा है तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको solution मिल जाएगा तो वीडियो को जरू last तक देखना तो चलिए वीडियो को start करते हैं तो दोस्तों पहले facebook app को open करना है उसके बाद उपर 3 lines पे tap करना है उसके बाद नीचे settings and privacy में tap करना है उसके बाद फिर से settings पर click करना है उसके बाद personal and account information के उपर tap करना है उसके बाद contact info तो यहाँ पे आपको mobile number और 2 Gmail ID दिखाई देगा मुझे यह Gmail ID remove करना है तो मैं पहले इसके उपर click कर लेता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं remove करने के कोई option नहीं है मैं back चला जाता हूँ दूसरा जो Gmail ID है उसके उपर click कर लेता हूँ इस Gmail को primary Gmail set कर रहा हूँ तो काम नहीं कर रहा है उस Gmail ID को remove करने के लिए इस Gmail ID को primary Gmail बनाना पड़ेगा अभी क्या करे? सिधा सिधा कोई option तो नहीं दिखा रहा है अपको क्या करना है? जहाँ पे remove लिखा है वहाँ पे tap करना है remove पे click करने के बाद Gmail ID remove नहीं होगा कुछ नया option जो है वो आ जाएगा remove पे tap करता हूँ थोड़ा सा loading ले रहा है अभी आपको क्या करना है? आपको primary email जहाँ पे लिखा है वहाँ पे click करना है click करते ही आपके समने दो Gmail ID आजाएगा आप जिसको primary Gmail सेट करना चाते हैं उसको उपर click कीजिए और save कर लिजिए एक बार back कीजिए उसके बाद refresh कर लिजिए refresh करते ही आपके समने नया primary Gmail आजाएगा पुराने Gmail के नीचे आपको remove option दिखाई देगा अभी आपको remove पर click करना है click करने के बाद आपको यहाँ पर facebook का password पूछा जाएगा आपको क्या करना है facebook का password आपको दे देना है password देने के बाद आपको क्या करना है remove email पर click करना है remove email पर click करने के बाद यहाँ पर थुरा से loading लेगा और यहां पर दिखाई देगा कि चेंज सेब्ड अभी आपको बैक करते जाना है फिर से कॉंटेक्ट इंफो के उपर क्लिक करना है आप यहां पर देख सकते हैं पूराना जीमेल जो है वो रिमूब हो चुका है दोस्तो वीडियो इतना ही वीडियो पसंद आए तो अपने दरफ से की लाइक कर देना आपके सभी दोस्तों के साथ सेर कर देना और चैनल पर नए है तो चैनल को जरूब सब्सक्राइब कर देना मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर तब तक टाब